अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम अपने यूनिट नंबर सिक्स का टॉपिक नंबर वन शुरू करने जा रहे हैं, जिसका नाम है training teachers to use critical literacy. इससे पहले कि हम ये देखें कि क्रिटिकल लिटरेसी को टीचर्स अपनी क्लासरूम में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, आ, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टेक्निक है, लेकिन इससे पहले हम ये जानते हैं कि क्रिटिकल लिटरेसी होती क्या है और इसकी अहमियत क्या है। तो इसको हम थोड़ा सा थियरी के अंदर देखेंगे कि क्रिटिकल लिटरेसी को कैसे डिफ़ाइन किया गया है। कॉम्बर और सिम्पसन ने डिफ़ाइन किया है कि जितनी भी किस्म की कम्युनिकेशन हम करते हैं, चाहे वो रिटन है, चाहे वो स्पोकन है, आ, या वो किसी भी फॉर्म में है, पेंटिंग की फॉर्म में है आ, या ड्राइंग्स की फॉर्म में है, हर कम्युनिकेशन बुनियादी तौर पे पॉलिटिकली और सोशल एक्टिविटीज़ के अंदर ही शुमार होती है। अब पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में क्यों शुमार होती है, इसको अभी हम आगे डिस्कस करने जाएंगे। सोशल एक्टिविटीज़ में इसलिए शुमार होती है ताकि हम अपनी बात बुनियादी तौर पे पेंटिंग्स के थ्रू, ड्राइंग्स के थ्रू, कहानियों के थ्रू, नज़मों के थ्रू, गज़लों के थ्रू, किताबों के थ्रू दूसरों तक पहुंचा रहे हैं और दूसरों के जो ख़यालात हैं, उनकी जो तकालीफ हैं, उनकी जो कहानियाँ हैं, वो हम बाकी लोगों तक पहुंचा रहे हैं। तो ये एक कनेक्शन है, एक सोशल एक्टिविटी है बुनियादी तौर पे लिखना, पढ़ना और तमाम चीज़ों की चीज़ें। आ, बुनियादी तौर पे ये जितनी भी सोशल एक्टिविटी हैं, इनके अंदर एक ऐसी ताकत है जिसके थ्रू सोशल चेंज आ सकता है। सोशल चेंज कब आता है? आ, जब हम किसी भी ऐसे माशरती फिनोमेना को चैलेंज करते हैं जिससे किसी एक माइनॉरिटी को शदीद नुकसान पहुंच रहा हो और पावर ग्रुप में किसी एक क्लास को फ़ायदा पहुंच रहा हो। जब लिखारी लिखते हैं, बात करने वाले बात करते हैं, ड्राइंग और पेंटिंग बनाने वाले पेंटिंग करते हैं ऐसे फिनोमेना की, तो लोगों में अवेयरनेस पैदा होती है और उनकी सोच में तब्दीली आ सकती है। तो बुनियादी तौर पे फ़रारे के मुताबिक 1970 में आ, जो फ़रारे ने कहा वो क्या कहा, readers are active participants in the reading process. जब भी हम कहानी पढ़ रहे होते हैं, हम बुनियादी तौर पे वो पूरी कहानी अपनी इमेजिनेशन में चला रहे होते हैं और उसके अंदर हम एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे होते हैं। वो कहानी हमारी सोच में तब्दीली ला रही होती है और हम कहानी को क्रिटिकली देख रहे होते हैं। Readers who are critical thinker वो क्या हैं, वो इंस्पायर्ड होते हैं। किस चीज़ से इंस्पायर्ड होते हैं? अब वो कहानी को एज it is कबूल नहीं कर लेते। उसके अंदर जो फैक्ट्स एंड फिगर लिखे होते हैं, किरदारों की जो प्लॉटिंग हुई हुई होती है और जो उनके बारे में लिखा होता है, वो उस हकीकत को एज it is नहीं मान लेते। वो क्रिटिकली देखते हैं, क्रिटिकली इन्वेस्टिगेट करते हैं। जो ऑथर ने पॉइंट ऑफ व्यू दिए होते हैं उनको कन्फ्रंट करते हैं और वो ये चेक करते हैं कि इसके अंदर पावर डायनामिक्स क्या है, कौन कमज़ोर है, कौन ताकतवर है, आ, लिखने वाले ने कमज़ोर को कैसी आवाज़ दी है और ताकतवर को किस तरीके से कहानी में डायलॉग से डिपिक्ट किया है या इलस्ट्रेशंस के अंदर उसके साइज़, उसकी कलर, उसकी शेप और उसके फॉर्म में डिपिक्ट किया है। तो ये तमाम पावर डायनामिक्स जो हैं वो देखते हैं एक इंटेलिजेंट रीडर, और बुनियादी तौर पे हम इसको क्या कहते हैं, इंट्रोस्पेक्टिव और रेडिकल चेंज और एक्शन की तरफ रीडर को लेके जाता है। दूसरी चीज़ आती है कि और मज़ीद हमें क्रिटिकल लिटरेसी में क्या मिलता है। जब हम क्रिटिकल लिटरेसी के लेंस को लगा के किसी भी चीज़ को देखते हैं तो हम बुनियादी तौर पे कहानी के अंडरलाइंग उन चीज़ों को पढ़ते हैं जो कहानी में डायरेक्टली मौजूद नहीं होती। हमारे जहन में ये सवालात पैदा होते हैं कि आखिर लिखने वाले ने यही टॉपिक क्यों चुना और उसका अपना पॉइंट ऑफ व्यू क्या है इस टॉपिक के बारे में। इसका मतलब है कि किसी भी टॉपिक के बारे में मल्टीपल पॉइंट ऑफ व्यू हो सकते हैं। आ, हम ये देखते हैं कि उसने स्पेसिफिक चीज़ों को और इवेंट्स को या ऑब्जेक्ट्स को इस कहानी के अंदर क्यों इस्तेमाल किया और बाकियों को क्यों निकाल दिया। तो ये क्या है, क्रिटिकल अप्रोच है। तो according to the Jones, critical literacy जो है वो अवेयरनेस पैदा करती है, स्पेशली लैंग्वेज के बारे में कि लैंग्वेज कैसे प्रैक्टिस की जाती है। लैंग्वेज के थ्रू जो हम अपनी आइडियोलॉजीज़ हैं इन अ वे और अनदर, हम अपनी कहानियों में, अपनी नज़मों में अपनी नस्लों को कन्वे कर देते हैं, आप चाहे वो कॉन्शियसली करें चाहे वो हम अनकॉन्शियसली करते हैं। तो बुनियादी तौर पे जो भी हमारी आइडियोलॉजी है, चाहे वो मज़हब की आइडियोलॉजी हो, चाहे वो किसी पार्टी के लिए आइडियोलॉजी हो, चाहे किसी कल्चर के लिए आइडियोलॉजी हो, और सही और गलत की जिस भी आइडियोलॉजी के तहत तमीज़ करते हैं, वो एक लेंस है हमारा जिसके थ्रू हम कहानियों को पढ़ते हैं, उन्हें सही और गलत कहते हैं, या हम कहानियाँ लिखते हैं और किसी सही या किसी गलत की हमायत कर रहे होते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से डेफिनेशन का एक और पार्ट आता है जिसे हम कहते हैं सोशल कंस्ट्रक्शन। सोशल कंस्ट्रक्शन का मतलब ये है, बुनियादी तौर पे जब हम कहानियाँ पढ़ते हैं तो हमें ये अंदाज़ा होता है कि कहानियाँ बुनियादी तौर पे एक हिस्टोरिकल सोशल पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट के ऊपर लिखी गई होती हैं, जिसके अंदर लोग इन्वॉल्व होते हैं, माशरे इन्वॉल्व होते हैं, कल्चर्स इन्वॉल्व होते हैं, और हम हिस्ट्री को मुख्तलिफ माशरे, मुख्तलिफ कल्चर, मुख्तलिफ ग्रुप्स जो हैं मुख्तलिफ तरीके से इंटरप्रेट करते हैं। इसको हम कहते हैं सोशल कंस्ट्रक्टिव प्रोसेस। इस सोशल कंस्ट्रक्टिव प्रोसेस में जो हमारी ज़बान में इस्तेमाल होने वाली वोकैबुलरी है और मुहावरे हैं और जुमले हैं और तारीख़ी जुमले हैं, वो बड़े अहम किरदार अदा करते हैं। इनको हम आगे देखेंगे कि कैसे वो पूरे के पूरा मीनिंग ही चेंज कर देते हैं कहानी का, आ, जिसके अंदर हम कुछ जुमलों के तहत मुख्तलिफ एथनिसिटीज़ को बताते हैं। लीसन, फ्लिंट और वैन ने टू थाउजेंड टू में आइडेंटिफाई किया था कि क्रिटिकल लिटरेसी अगर किसी टीचर्स में डेवलप हो जाती है, लोगों में डेवलप हो जाती है, तो किस किस्म की चीज़ें हमें नज़र आ सकती हैं। आपके जो कन्वेंशनल सिनेरियो हैं और जो अंडरस्टैंडिंग है, जब हम क्रिटिकल लिटरेसी अगर किसी के अंदर स्किल्स डेवलप हो जाएं तो वो बदल जाते हैं, वो कहानियाँ वैसे नहीं पढ़ते जैसे वो पहले पढ़ते थे, आ, वो उनमें नए एंगल फाइंड आउट कर लेते हैं। इसी तरीके से वो different point of view find out कर लेते हैं उन ग्रुप्स के जिनको उस कहानियों में डिफ़ाइन नहीं किया गया होता या गलत रिप्रेजेंटेटिव दिए रिप्रेजेंटेशन दी गई होती है।
सोशो पॉलिटिकल इश्यूज़ को आइडेंटिफाई कर लेते हैं, वो डायनामिक्स फाइंड आउट कर लेते हैं कि पावर डायनामिक्स जो माशरे में कहानी में कैसे बताई गई हैं, किसके फेवर में कहानी है, कौन इसमें कमज़ोर दिखाया गया है, कौन इसके अंदर ताकतवर दिखाया गया है। आ, उसके अंदर से सोशल जस्टिस की आ, जो एलिमेंट्स हैं एक क्रिटिकल लिटरेसी का एनरिच पर्सन वो निकाल सकता है। वो देख सकता है कि अनइक्वल पावर डायनामिक्स जो हैं कहानी के अंदर किस तरीके से रोल प्ले कर रहे हैं, कौन है इस कहानी के अंदर जो सफ़र कर रहा है, कौन है इस कहानी के अंदर जो फ़ायदा उठा रहा है, वो क्यों फ़ायदा उठा रहा है और वो क्यों सफ़र कर रहा है। ये तमाम की तमाम चीज़ें हमारी क्रिटिकल लिटरेसी का हिस्सा हैं। अब ये कैसे डेवलप होंगी, बच्चों में कैसे डेवलप की जाएंगी और उससे पहले टीचर्स में कैसे डेवलप की जाएंगी, अब हम इसको देखेंगे।